Hello friends, welcome to GATE Excellence. आज अपन करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आज अपन करने वाले हैं 11 के सारे क्वेश्चन जो भी इसी के अंदर 11 में क्वेश्चन आ रखे हैं उनकी बात करने वाले हैं। तो 11 के क्वेश्चन की अपन बात करेंगे तो फर्स्ट क्वेश्चन ये था, इसके अंदर ये पूछ रहे हैं कि जो अपन को सर्किट नीचे अपन को दे रखा है, एक ऐसी सर्किट दे रखा है अपन को ये नीचे वाला, इसमें अपन को क्या पूछ रहे हैं, इसमें पूछ रहे हैं नॉर्टन करंट की वैल्यू पूछी है। क्या पूछी है? नॉर्टन करंट की वैल्यू पूछी है। तो आपको मैंने बताया था जब मैंने थ्योरम पढ़ाई थी तो नॉर्टन का मतलब क्या होता है, नॉर्टन करंट का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट करंट। और आपको पता है थेवेनिन वोल्टेज का क्या मतलब होता था, थेवेनिन वोल्टेज का मतलब होता है open circuit voltage, Norton current का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट करंट। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा नॉर्टन करंट का क्या मतलब हो गया, नॉर्टन करंट का मतलब हो गया शॉर्ट सर्किट करंट की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। और आगे क्या कह रहा है, with respect to terminal P Q, यानी पी क्यू के रेस्पेक्ट में इस पूरे के पूरे नेटवर्क का अपन को नॉर्टन करंट फाइंड आउट करनी है। नॉर्टन करंट का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट करंट अपन को फाइंड आउट करनी है। आई होप क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको समझ आ गई होगी। ये अपन को पास में नेटवर्क गिवन है और इस नेटवर्क के, के लिए पी क्यू टर्मिनल के अक्रॉस अपन को नॉर्टन करंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। मैंने आपको बताया था थ्योरम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और थ्योरम से हर साल एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम कौन सी थी, थेवेनिन और नॉर्टन थ्योरम ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है और इस थ्योरम से क्वेश्चन बनता ही बनता है हर साल। तो अपन इस क्वेश्चन को करते हैं, सोल्व करते हैं। तो ये अपन के पास नेटवर्क गिवन था और पी क्यू टर्मिनल के अक्रॉस अपन को शॉर्ट सर्किट करंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी। तो सबसे पहले मैंने पी क्यू को क्या कर दिया, शॉर्ट कर दिया और ये मैंने लिख दिया आई नॉर्टन। ऐसी नेटवर्क है तो मैं क्या लिखूंगा, आई नॉर्टन फेजर लिखूंगा। ऊपर क्या बनाऊंगा, फेजर बना दिया क्योंकि एसी नेटवर्क है। तो I not I Norton phasor की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करनी है। तो मेरे को बताओ ये कैपेसिटर अब क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो जाएगा क्योंकि अब कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा, कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप जीरो होगा। तो कैपेसिटर से फ्लो होने वाले करंट भी कितनी होगी, जीरो होगी। जब कैपेसिटर से फ्लो होने वाले करंट जीरो है तो मैं कैपेसिटर को ओपन सर्किट कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ या नहीं, हाँ अपन कैपेसिटर को ओपन सर्किट कर सकते हैं। तो मेरे को बताओ, अब देखो ये मेरा रजिस्टर है जिसका इंपिडेंस की वैल्यू 25 है, ये मेरा इंडक्टर है जिसके इंपिडेंस की वैल्यू जे थर्टी है, ये मेरा रजिस्टर है जिसके इंपिडेंस की वैल्यू कितनी है, 15 है। तो बताओ ये वाला इंपिडेंस जे थर्टी और ये 15 आपस में किस में होंगे, सीरीज में होंगे नहीं होंगे, बिल्कुल। आई नॉर्टन इसमें फ्लो हो रही है, आई नॉर्टन भी इसमें फ्लो हो रही है, तो ये आपस में किस में हो जाएंगे, सीरीज में होंगे या नहीं होंगे, बिल्कुल सीरीज में होंगे। तो अपन ऐसे भी कर सकते हैं, इस 15 को हटा देता हूं मैं और इस जे थर्टी को भी हटा देता हूं और इनका इक्विवेलेंट बना देता हूं इनका इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, इसका इक्विवेलेंट इंपिडेंस की बात करता हूँ तो इसका इक्विवेलेंट इंपिडेंस कितना आ जाएगा, ये कितना था 15 था, तो कितना आ जाएगा 15 plus J thirty. I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। देखो ये और ये आपस में किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। फिर ये तो यहाँ का 15 और वहाँ का जे थर्टी आपस में सीरीज में सीरीज में कनेक्ट होंगे। तो सीरीज में जब इंपिडेंस कनेक्ट होते हैं तो आपस में ऐड होते हैं, तो ये कितना हो जाएगा 15 प्लस जे थर्टी। तो मेरे को बताओ ये करंट कितनी है, 16 है। तो यहाँ पर अपन को कुछ नहीं करना है, आई नॉर्टन को फाइंड आउट करने के लिए अपन को करंट डिवीजन रूल का यूज करना है। किसका यूज करना है, करंट डिवीजन रूल का। करंट कितनी आ रही है, 16। किसके अंदर फाइंड आउट करनी है, इस इंपिडेंस के अंदर फाइंड आउट करनी है। तो हमेशा ऑपोजिट से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ऊपर कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा 25, नीचे क्या हो जाएगा, इन दोनों का सम होता है। वोल्टेज डिवीजन, सॉरी आपको करंट डिवीजन रूल तो अप्लाई करना आता है। तो 15 प्लस 25 कितने हो जाएंगे, 40, 40 plus J thirty. I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब ये मेरे आई नॉर्टन की वैल्यू हो जाएगी। यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा। मैंने कुछ भी नहीं किया, इसके अंदर करंट डिवीजन रूल यूज किया, आई नॉर्टन इसके अंदर फ्लो हो रही है, तो आई नॉर्टन क्या हो जाएगी, 16 इंटू ट्वेंटी फाइव अपॉन में इनका एडिशन आ जाएगा, ये एडिशन आ गया। तो अब देखो 16 इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है, तो ये कितना हो जाएगा, 400 होगा या नहीं होगा, बिल्कुल। नीचे कितना आ जाएगा, 14 प्लस जे थर्टी, तो एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। तो देखो ऊपर कितना बचेगा, 40, नीचे कितना बचेगा, 4 प्लस जे थ्री, और मैं 4 माइनस जे थ्री से ऊपर नीचे क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा। कॉम्प्लेक्स नंबर को तो आपको आता ही होगा, कॉम्प्लेक्स नंबर को सोल्व करना। तो, तो मेरे को बताओ नीचे कितना हो जाएगा, ऊपर तो कितना हो जाएगा, 160 माइनस जे, और कितना हो जाएगा, 120 होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। नीचे कितना हो जाएगा, दो आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आपको पता है जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट क्या होता है, मोड ऑफ जेड का स्क्वायर होता ही नहीं होता। कॉम्प्लेक्स नंबर की आपको प्रॉपर्टी तो पता होगी। ये अगर जेड है तो ये इसका क्या है, कॉन्जुगेट है, तो इसका मतलब इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, 5 होगा, तो 5 का स्कोर कितना आ जाएगा, 25। नीचे कितना मिलेगा अपन को, 25 मिलेगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो 160 के अंदर 25 को अगर मैं भाग दूंगा तो कितना आ जाएगा मेरे को, आई आई नॉर्टन की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कितनी बार जाएगा 6, फिर कितना बचेगा 10, तो 6.4 माइनस जे फोर पॉइंट हंड्रेड में कितनी बार जाएगा 4, फिर 20, 20 तो 200, तो कितना आ जाएगा 4.8, 6.4 माइनस जे 4.8 आएगा। तो इसका आंसर कितना मिल जाएगा, 6.4 माइनस जे 4.8। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और आपको कॉम्प्लेक्स नंबर को हैंडल करना बहुत अच्छी तरीके से आना चाहिए, कमांड होनी चाहिए। नीचे दिया हुआ तो ऊपर भी ऊपर उनके है ना कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके सोल्व करते हैं, वो सारा प्रोसेस आपको अगर कॉम्प्लेक्स नंबर पे कमांड नहीं है तो मैंने कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा रखा है, उसको जाके आप एक बार देख सकते हो, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब अपन बात करते हैं सेकंड question की। सेकंड में क्या पूछ रहे हैं कि ये आर एल है, देख आपको पूछ रहे हैं सर्किट आपको नीचे दिया हुआ है, आपको आरएल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, किस लिए, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर के लिए। देखो 2011 में थ्योरम से दो क्वेश्चन आ गए, मैक्सिमम पावर ट्रांसफॉर्म थ्योरम का भी आ गया और अपन का उस, उसका नॉर्टन थ्योरम का भी आ गया। तो थ्योरम भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सबसे इजी चैप्टर थ्योरम ही है। मैंने आप ये एग्जामिनर बोल रहे हैं कि इस आरएल को मेरे को मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है, क्या करनी है, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है, तो आरएल की वैल्यू क्या होनी चाहिए। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। देखो इसके अंदर मेरे को मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है, किसके अंदर, आरएल के। क्या ये आर हो गया, ये एल हो गया, इसके मेरे को इसको मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है। तो आपको मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम में मैंने बताया था जो अपन को लोड दिया हुआ है ना उसके अक्रॉस आपको सबसे पहले इस जो पीछे वाला जो है नेटवर्क बचा होगा ना उसका थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, थेवेनिन इक्विवेलेंट। किसके अक्रॉस, आरएल के अक्रॉस। यानी आरएल को हटा दो आप एक, एक टाइम के लिए, अगर आप आरएल को हटा देते हो, इसको पी क्यू मान लेते हो, तो पी क्यू के अक्रॉस इस नेटवर्क का जो पीछे नेटवर्क बचेगा ना इसका आपको थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना पड़ेगा। मान लो आपका इस नेटवर्क का ये जो पीछे ये, ये वाला नेटवर्क है ना, आरएल को छोड़ के जो पीछे बचा ना नेटवर्क ये वाला, इसका मान लो थेवेनिन इक्विवेलेंट आपने फाइंड आउट किया तो कुछ ऐसा मिला आपको। मान लो क्या मिल गया, थेवेनिन वोल्टेज मिल गया वीटीएच, थेवेनिन इंपेडेंस मिल गया आरटीएच। क्या मिल गया, आरटीएच मिल गया। क्या मिल गया, आरटीएच थेवेनिन इक्विवेलेंट मिल गया। और ये मेरा टर्मिनल मान लो पी है, इसको मैंने पी एज्यूम किया और इसको मैंने एज्यूम कर लिया, मान लो क्यू एज्यूम कर लिया। ये पॉइंट पी मान लो एज्यूम कर लिया, ये क्यू एज्यूम कर लिया। तो आपको पी क्यू के अक्रॉस जो नेटवर्क है ना ये वाला, इसका थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करना है। और फिर मेरा ये क्या हो जाएगा, ये इधर क्या कनेक्टेड है, आर एल, और आर एल में मेरे को मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है तो आर एल की वैल्यू आर थेवेनिन के इक्वल होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। आर एल में मेरे को मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है, लेकिन लेकिन मेरे को इसके लिए फॉर्मूला नहीं पता है। फॉर्मूला मेरे को किसके लिए पता है, इसके लिए पता है। तो सबसे पहले मैं क्या कहूँगा, इस नेटवर्क को पहले इसका थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करूंगा। किसके, पी क्यू टर्मिनल के अक्रॉस ये जो पीछे नेटवर्क बचा है आर एल को एक मिनट के लिए मैं हटा दूंगा, आर एल को इग्नोर करूंगा और पी क्यू के अक्रॉस इस नेटवर्क का थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करूंगा। थेवेनिन इक्विवेलेंट फाइंड आउट करने के बाद ये इस नेटवर्क को ऐसे रिप्लेस कर सकता हूं। और इस अब आरएल में मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है तो आरएल की वैल्यू आर थेवेनिन के इक्वल होनी चाहिए। किसके इक्वल होनी चाहिए, आरएल की वैल्यू आर थेवेनिन के इक्वल होनी चाहिए। इस ये नेटवर्क इस नेटवर्क का इक्विवेलेंट है। कैसा इक्विवेलेंट है, इस नेटवर्क को मैं थेवेनिन से रिप्लेस करूंगा तो ये नेटवर्क और ये नेटवर्क क्या बन जाएगा, एक ही तो बनेगा। आई होप यहां से समझ आ गया होगा कि आरएल की वैल्यू आर थेवेनिन के इक्वल होगी ना, तब इस आरएल में मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगा। और आर थेवेनिन क्या है, पी क्यू के अक्रॉस, पी क्यू के अक्रॉस इस नेटवर्क का थेवेनिन इंपेडेंस है। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो मेरे को बताओ पी क्यू के अक्रॉस ये, ये मान लो ये मेरा आरएल था, अब मैं आरएल को हटाऊंगा और ये मेरा पी है, ये मेरा क्यू है, और यहां से अगर मैं आर थेवेनिन कैलकुलेट करूंगा ना वही तो होगा मेरा आर थेवेनिन। और आर थेवेनिन की वैल्यू मैक्सिमम पावर के लिए आर एल की वैल्यू आर थेवेनिन के इक्वल होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल। जब अपन आर थेवेनिन कैलकुलेट करते हैं ना तो सारे के सारे इंडिपेंडेंट सोर्सेज को डीएक्टिव करते हैं, इन सारे के सारे वोल्टेज सोर्स को अपन क्या करते हैं, वोल्टेज सोर्स को अपन शॉर्ट सर्किट करते हैं और अपन करंट सोर्स को क्या करते हैं, ओपन करते हैं। करंट को क्या करते हैं, करंट सोर्स को क्या करते हैं, ओपन सर्किट करते हैं। अब देखो आर थेवेनिन कितना होगा, टेन और टेन आपस में किसमें, पैरेलल में, तो इनका इक्विवेलेंट फाइव हो गया, फाइव और टेन किसमें, सीरीज में, तो आर थेवेनिन की वैल्यू कितनी मिलेगी मेरे को, आर थेवेनिन की वैल्यू मिलेगी मेरे को फिफ्टीन ओम मिलेगी। तो मेरे को बताओ आर एल की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, आर एल की वैल्यू अगर फिफ्टीन ओम होगी ना तब उसमें मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगा। आई होप ये question आपको समझ में आ गया होगा। थ्योरम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये मैंने पूरा समझाया था, ये कैसा भी नेटवर्क हो उसका अपन थेवेनिन इक्विवेलेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। जिससे अपन ने यहाँ पर आर टी एच कैलकुलेट किया था। आर टी एच कैलकुलेट करने से टू या थ्री मेथड है आर टी एच कैलकुलेट करने का, वो सारे जब मैंने थ्योरम पढ़े थे ना उस टाइम पूरा डिटेल से बताया था। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो एक बार थ्योरम वाला चैप्टर पढ़ के आ जाओ। अब ये question है, देखो अब इसमें क्या पूछ रहे हैं, साइनोसॉइडल इनपुट दिया है, क्या दिया है, साइनोसॉइडल इनपुट दिया है और स्टेडी स्टेट रेस्पॉन्स पूछ रहे हैं। क्या पूछ रहे हैं, स्टेडी स्टेट रेस्पॉन्स। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कंट्रोल सिस्टम में भी यूज होता है। Steady state response sinusoidal input के लिए स्टेडी स्टेट रेस्पॉन्स ये आपको पता होना चाहिए। जैसे मान लेता हूँ, ये तो किसने मान लो ये कोई एक ट्रांसफर, ये कोई एक ब्लॉक है जिसका ट्रांसफर फंक्शन है, मान लो एच ऑफ एस है, क्या है, एच ऑफ एस है। यहाँ पर मैं इसको साइनोसॉइडल इनपुट देता हूँ, वी आई दे दिया मान लो, और इसका साइनोसॉइडल आउटपुट मान लो वी नोट है, और वी आई की वैल्यू आप एज्यूम कर लो A sine omega naught t plus phi S. ये कुछ भी हो सकता है, साइन भी हो सकता है, कोस भी हो सकता है। आपको पता है साइनोसॉइडल का मतलब साइन या फिर कोस, कुछ भी हो सकता है। तो ये साइन हो सकता है, कोस हो सकता है, ये आपका इनपुट है और आपको आउटपुट फाइंड आउट करना है। क्या आउट, क्या फाइंड आउट करना है, आउटपुट फाइंड आउट करना है। तो आउटपुट सिंपली क्या हो जाएगा, ये अगर एच ऑफ एस है तो सबसे पहले आप एस की जगह कितना पुट करो, जे ओमेगा पुट अप करो। तो सबसे पहले क्या बन जाएगा, एच ऑफ जे ओमेगा बनेगा। और F H of J omega क्या होगा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, इसका कुछ ना कुछ क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा, और इसका कुछ ना कुछ क्या होगा, फेज भी होगा। होगा या नहीं होगा? बिल्कुल। एच ऑफ एच एस की जगह एच एस की जगह आपको जे ओमेगा पुट अप करना है और ये आपको इसका फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स फाइंड आउट करना है। ये तो किसमें, लाप्लास डोमेन के अंदर है, इस इसका किसका है, ट्रांसफर फंक्शन है। आप इसका फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स फाइंड आउट करोगे ना तो एस की जगह कितना पुटअप करोगे, जे ओमेगा पुटअप करोगे, तो आपको ये मिलेगा। ये इसका मैग्नीट्यूड रेस्पॉन्स है, ये इसका फेज रेस्पॉन्स है। आपको अगर अब आपको वी नॉट फाइंड आउट करना है तो वी नॉट सिंपली क्या हो जाएगा, इसका मैग्नीट्यूड वी नॉट, इसका मैग्नीट्यूड चाहिए ना, तो वी आई का मैग्नीट्यूड इंटू इसका मैग्नीट्यूड, तो ए Mod of H of, अब जे ओमेगा की जगह कितना पुटअप करना पड़ेगा अपन को, ओमेगा नोट, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, ओमेगा नोट है, तो यहाँ पर ओमेगा नोट पुटअप करना पड़ेगा। फिर क्या आ जाएगा, sine omega naught t plus phi, और इसका फेज भी इसके फेज में ऐड हो जाएगा। मैग्नीट्यूड तो मल्टीप्लाई होता है, फेज क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, एच ऑफ जे ओमेगा की जगह कितना आएगा, ओमेगा नोट आ जाएगा। ये आपको आई होप आपको पता होगा कि स्टेडी स्टेट साइनोसॉइडल रेस्पॉन्स की वैल्यू ये होती है। किसी भी साइनोसॉइडल इनपुट के लिए अगर मेरे को steady state response find out करना है तो अपन ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। आई होप ये आपको पता ही होगा, आपने पढ़ा होगा कंट्रोल सिस्टम के अंदर। ये होता है अपन का स्टेडी स्टेट साइनोसॉइडल रेस्पॉन्स किसी भी सिस्टम का। अब देखो मेरे को वी नोट चाहिए था, वी इनपुट मेरे को गिवन है, क्या गिवन है, वी इनपुट की value V P cos T upon R C, V I की वैल्यू है, ये इसकी पिक वैल्यू हो गई cos one upon R C into T, ये आपको गिवन है। मेरे को बताओ इसकी, इस सिग्नल की फ्रीक्वेंसी कितनी है, ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, वन अपॉन आर सी होगी या नहीं होगी, बिल्कुल R one upon R C होगी। तो देखो ये वी इनपुट है, ये वी आउटपुट है। अगर मेरे को इस पूरे के पूरे सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन मिल जाए, ट्रांसफर फंक्शन मिल जाएगा तो मैं उसका फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स कैलकुलेट करूंगा, या फिर इस सिस्टम का मेरे को फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स मिल जाए तो मैं आराम से वी नोट की वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ। कर सकता हूँ या नहीं, बिल्कुल कर सकता हूँ। मेरे को वी, वी नोट की वैल्यू चाहिए। तो देखो मैं मेरे को बताओ ये सी है, तो सबसे पहले सी को इसके इंपिडेंस से रिप्लेस करेंगे। सी का इंपिडेंस कितना होता है, माइनस जे एक्स सी होता है या नहीं होता है, बिल्कुल। तो कितना होगा, minus J upon omega C होगा या नहीं होगा, ओमेगा सी। ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी कितनी है, ओमेगा नोट है, minus J upon omega naught C हो जाएगा। तो इसकी जगह ओमेगा नोट की जगह वन अपॉन आर सी लिखूंगा तो कितना आ जाएगा, माइनस जे आर होगा या नहीं होगा। तो बताओ इस कैपेसिटर का इंपिडेंस कितना होगा, माइनस जे आर होगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। तो इस कैपेसिटर को भी मैं इसके इंपिडेंस से रिप्लेस कर देता हूँ, इस कैपेसिटर को भी मैं इसके इंपिडेंस से रिप्लेस कर देता हूँ। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा माइनस का जे आर, और ये भी कितना हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा, माइनस का जे आर हो जाएगा। इसका भी, इसको भी मैंने इंपिडेंस से रिप्लेस कर दिया। और ये रजिस्टर है जिसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू आर है, तो मैंने बताया था रजिस्टर का इंपिडेंस भी आर ही होता है, तो इसका इंपिडेंस आर ही होगा, इसका इंपिडेंस आर होगा, इसका इंपिडेंस कितना हो जाएगा, माइनस जे आर, और इसका कितना हो जाएगा, minus J R. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये आपस में किस में कनेक्टेड है, सीरीज में कनेक्टेड है, तो इनको हटा के मैं इनका इक्विवेलेंट बना सकता हूँ या नहीं बना सकता हूँ। ऐसे मैंने बना दिया इनका इक्विवेलेंट जेड वन। तो मेरे को बताओ जेड वन की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, आर माइनस जे आर मिलेगी या नहीं मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। अब ये आपस में किसमें पैरेलल में है, तो इनका इक्विवेलेंट बना सकता हूँ या नहीं, आपस में आपस में पैरेलल में है तो मैंने मान लिया इसका इक्विवेलेंट कितना मान लिया, जेड टू मान लिया। तो आपस में पैरेलल में होते हैं तो इंपिडेंस क्या होते हैं, Z one Z two upon Z one plus Z two होता है या नहीं होता, बिल्कुल होता है। तो आप क्या करोगे, R into Minus J R upon R minus J R होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो आप इस आर से ये वाला आर आर आप क्या कर सकते हो, कट कर सकते हो। तो आंसर कितना आ जाएगा, minus J R upon one minus J होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो वन माइनस जे से बचने के लिए ऊपर नीचे मैं वन प्लस जे से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो देखो ऊपर मल्टीप्लाई करूंगा, नीचे क्या हो जाएगा, वन माइनस जे और इसका क्या हो जाएगा, कॉन्जुगेट हो जाएगा। तो नीचे तो क्या होगा, जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट हमेशा मोड जेड का स्क्वायर होता है। क्या होता है, मोड जेड का स्क्वायर होता है। मोड जेड की वैल्यू कितनी होगी, अंडर रूट टू होगी। तो अपन का पता मोड जेड का स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू आ जाएगा। तो नीचे तो कितना आंसर आ जाएगा, टू आ जाएगा। और ऊपर क्या बन बचेगा मेरे पास, जे मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, आर होगा, R R minus J R upon two. ये मेरा मिल गया जेड टू मिल गया, R minus J R upon two. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। जेड टू की वैल्यू अपन को मिल गई R minus J R upon two मिल गई। क्या मिल गई, जेड टू की वैल्यू मिल गई R minus J R upon two मिल गई। इन इनका इक्विवेलेंट कितना मिल गया मेरे को, इनका एक इक्विवेलेंट मिलेगा जिसको मैं रिप्लेस करूंगा जेड टू से, और इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी R minus J R upon two. अब देखो, अब मेरे को ट्रांसफर फंक्शन फाइंड आउट करना है। ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, आउटपुट अपॉन इनपुट होता है। तो मेरे को बताओ V naught phasor upon V in का फेजर कितना होगा, आउटपुट अपॉन इनपुट कितना होगा, आपको पता है क्या हो जाएगा, Z two. Voltage voltage division rule use करना है। वी नॉट है तो क्या हो जाएगा, Z two upon Z one plus Z two होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। जेड टू और Z one minus Z two की अगर मैं वैल्यू पुटअप करूंगा तो क्या मिलेगा मेरे को, R minus J R upon two, और अपन को नीचे नीचे कितना मिलेगा, आर माइनस जे आर मिलेगा plus R minus J R upon two मिलेगा या नहीं मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। और इसको मैं करूंगा सोल्व तो आर माइनस जे आर से आर माइनस जे आर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा, वन अपॉन थ्री आएगा। क्या आएगा, one upon three. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। तो मेरे को बताओ यहाँ पर मेरे को आंसर कितना मिल गया, वन अपॉन थ्री मिल गया। तो मेरे को बताओ ट्रांसफर फंक्शन कितना मिल गया, एच ऑफ जे ओमेगा। इसको अगर मैं ट्रांसफर फंक्शन लिखूँ तो एच ऑफ जे ओमेगा की वैल्यू कितनी मिल गई, वन ऑफ थ्री। ये तो है आउटपुट अपॉन इनपुट ही तो होता है ट्रांसफर फंक्शन। तो बताओ इसकी वैल्यू कितनी मिल गई, वन अपॉन थ्री, और इनपुट कितना ये है, तो बताओ आउटपुट कितना मिलेगा। ट्रांसफर फंक्शन का मैग्नीट्यूड है वन बाई थ्री और ये रियल नंबर है तो इसका फेज कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो देखो मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाई होता है इसके मैग्नीट्यूड से, तो वी नोट क्या हो जाएगा, वी पी अपॉन थ्री। यहाँ कोस है तो यहाँ का कोस कोस रहेगा, तो आंसर कितना आ जाएगा, one upon R C इंटू टी, और उसका फेज कितना था जीरो डिग्री, तो वो ऐड हो गया जीरो डिग्री। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। तो आंसर कितना हो जाएगा V P upon three cos one upon R C T plus zero degree. तो आंसर कितना हो जाएगा V P upon three cos T upon R C. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये चीज आपको फाइंड आउट करनी आनी चाहिए। आपको पता है साइनसोइडल रेस्पॉन्स पूछ रहे हैं तो ये आउटपुट अपॉन इनपुट पूछेगा। सबसे पहले आपको ट्रांसफर फंक्शन, ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स क्या होता है, ये सारी बात आपको आनी चाहिए। जब आप सिग्नल सिस्टम पढ़ोगे ना तो बहुत डिटेल से मैं पढ़ाऊंगा ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, उस फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स क्या होता है। यहाँ पर मैंने V naught upon V input तो होगा ट्रांसफर फंक्शन, तो वी नोट अपॉन देखो V naught upon V one क्या होगा, वोल्टेज डिवीजन के हिसाब से Z two upon Z one plus Z two होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो Z2 की वैल्यू पुट पुटअप कर दी, Z1 की वैल्यू पुटअप कर दी। ये पुटअप करने पर आंसर कितना आ गया, वन बाई थ्री आ गया, जो कि एक रियल नंबर मिल गया। रियल नंबर का आपको पता है मैग्नीट्यूड कितना होता है, वही होता है, फेज कितना होता है, जीरो होता है, जो इसके अंदर मैंने पुटअप कर दिया। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अब ये क्वेश्चन दे रखा है, ये टू पोर्ट नेटवर्क का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी देखो ये क्वेश्चन दिया है और आपको क्या पूछा है, वोल्टेज गेन पूछा है। क्या पूछा है, वोल्टेज गेन आपको पूछा है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इजी क्वेश्चन है। ये आपको क्वेश्चन था, वाई पैरामीटर आपको गिवन थे और पूछा है V2 upon V1 की वैल्यू पूछा है। ये क्या दे रखा है, ये V2 दे रखा है, V2 upon V1 की वैल्यू पूछा है। सबसे पहले आपको वाई पैरामीटर की इक्वेशन पता होनी चाहिए। वाई पैरामीटर की इक्वेशन क्या होती है, I1 equal to zero point one V one minus zero point zero one V two. एक इक्वेशन से अपन का काम चल जाएगा, चाहे ऊपर वाली इक्वेशन लिखो चाहे नीचे वाली इक्वेशन लिखो, काम चल जाएगा। आपको चाहिए V one upon V two, तो यहाँ वी वन है वी टू है, लेकिन आई वन एक्स्ट्रा चीज है, तो आई वन से काम नहीं चलेगा। यहाँ एक इक्वेशन और बनेगी, क्या बनेगी, आई टू बनेगी। आई टू क्या होगी, zero point zero one into V one plus क्या हो जाएगी, zero point one into V two. आप इस इक्वेशन से भी इसको सोल्व कर सकते हो, इस इक्वेशन से भी सोल्व कर सकते हो, लेकिन इस इक्वेशन से सोल्व करोगे तो इजी पड़ेगा और इससे भी आप सोल्व कर सकते हो। अब आप देखो ये वाली जो इक्वेशन है इसमें एक v1 पड़ा एक v2 पड़ा, तो आपको आपको v2 अपॉन v2 चाहिए। क्या चाहिए, v2 अपॉन v1 चाहिए, वोल्टेज गेन चाहिए। क्या चाहिए, वोल्टेज गेन। तो सबसे पहले यहां से आप या तो i1 को हटाओ, इधर यहां से यहां i2 को हटाओ। तो आप बताओ I1 को हटाना आसान रहेगा या I2 को? देखो I1 को हटाना है तो बताओ ये वाला वोल्टेज कितना है, V1। V1 की वैल्यू क्या होगी? आप कभी भी आपको V1 फाइंड आउट करना है ना, किसी भी पोटेंशियल को फाइंड आउट करना है जिसकी जिसकी पोलरिटी आपको गिवन है, तो हमेशा क्या करो, उसके उसके नेगेटिव से स्टार्ट हो जाओ और पॉजिटिव पे आके रुक जाओ। क्या करो, पॉजिटिव पे आके रुक जाओ। तो V1 की वैल्यू क्या होगी, सबसे पहले मैं इधर आऊंगा, सबसे पहले नेगेटिव से पॉजिटिव जाऊंगा तो मेरे को सौ का क्या होगा, सो का क्या होगा, गेन होगा। गेन को क्या लिखूंगा, पॉजिटिव से लिखूंगा। फिर करंट एंटर हो रही तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, आई वन होते तो इसकी, इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव I one होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, फिर क्या हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है, ड्रॉप कितने का होगा, minus twenty five I one होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो यहां से आप आई वन की वैल्यू हटाकर इसके अंदर रखोगे तो आपको V one upon V two की वैल्यू मिल सकती है। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। लेकिन इधर से भी आपको मिलेगी नहीं, इधर से भी आप अगर V one upon V two का रेशियो फाइंड आउट करोगे ना, इस हंड्रेड की वजह से आपको वी वन और वी टू का रेशियो नहीं मिलेगा। जैसे आपने यहाँ से आई वन की वैल्यू फाइंड आउट करोगे ना, तो आई वन की, आई वन की वैल्यू कितनी मिलेगी, twenty five I one equal to hundred minus V one, और आई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अपॉन ट्वेंटी फाइव। ये वैल्यू इसके अंदर पुटअप करोगे ना आई वन की जगह, तो एक कांस्टेंट टर्म आ जाएगा। कांस्टेंट, जहां भी कांस्टेंट टर्म आएगा ना, तो अपन रेशियो फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो ये आपको पता होना चाहिए मैं किस इक्वेशन का यूज लूंगा तो मेरे को V two upon V one का रेशियो मिल जाएगा। देखो अगर I one only V one के टर्म में मिलता फिर अपन का सही था, फिर अपन यहाँ से रेशियो फाइंड आउट कर सकते थे। I one only V two के टर्म में मिल जाता तो भी अपन रेशियो फाइंड आउट कर सकते थे। आई वन क्या मिल रहा है, वी वन प्लस कॉन्स्टेंट के टर्म में मिल रहा है, तो अपन यहाँ से अपन वी वन और अपन वी टू का रेशियो फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। तो अपन इस इक्वेशन की हेल्प कभी नहीं लेंगे। जब भी कभी भी आपको वोल्टेज गेन की बात करेगा ना एग्जामिनर, तो आपको हमेशा लोड वाली इक्वेशन का यूज करना है, सेकंड पोर्ट वाली इक्वेशन का यूज करना है। यहां से मैं अगर आई टू को ओनली वी टू के टर्म में लिख सकता हूं, लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। आई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो आई टू फ्लो कैसे हो रही है, ऐसे नीचे से ऊपर, तो ये क्या हो जाएगी पॉजिटिव, ये क्या हो जाएगी नेगेटिव। ये पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, हंड्रेड आई टू होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, होगा hundred I two. Hundred I two और वी टू क्या है तो सेम है, लेकिन पोलरिटी जस्ट ऑपोजिट है। तो वी टू की वैल्यू कितनी मिलेगी मेरे को, माइनस हंड्रेड आई टू मिलेगी या नहीं मिलेगी, बिल्कुल है तो इक्वल। इनका अगर मैं बात करता हूँ मैग्नीट्यूड तो इक्वल रहेगा क्योंकि आपस में क्या है पैरेलल में है, लेकिन इनका पोलरिटी ऑपोजिट है, तो उस पोलरिटी की वजह से क्या आ गया, नेगेटिव साइन आ गया। तो यहाँ से आई टू की वैल्यू क्या मिल जाएगी, negative of point O zero one V two मिलेगी या नहीं मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। इस पोर्ट का यूज आप करके यहाँ से आई वन की वैल्यू भी फाइंड आउट करोगे, लेकिन इस कांस्टेंट की वजह से आप V one upon V two का रेशियो नहीं फाइंड आउट कर सकते हो। यहाँ तक आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब इसकी वैल्यू अगर इसके अंदर पुटअप करोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, आई टू की जगह ये पुटअप करोगे तो मिल जाएगा minus of zero point zero one V two equal to zero point zero one V one plus zero point one V two. अगर इसको मैं उधर लेके जाऊंगा तो क्या मिल जाएगा हमारे को, जीरो पॉइंट सॉरी ये क्या वन है, zero point one one V two equal to zero point zero one V one मिलेगा। और यहाँ से अगर मैं V two upon V one का रेशियो फाइंड आउट करूंगा ना तो मेरे को कितना मिल जाएगा, माइनस वन अपॉन इलेवन मिल जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, minus one upon eleven. Voltage gain के लिए आप कभी भी यहाँ पर दिमाग मत लगाना, इस इस पोर्ट का कभी यूज नहीं करना। आपको मतलब वोल्टेज गेन फाइंड आउट करना है तो या तो आपको I one को रिमूव करना पड़ेगा या I two को रिमूव करना पड़ेगा। आप I one और आई टू को अगर V one और एग्जैक्टली यानी V one V two के टर्म में लेके आ सकते हो तो तो सही है। यहां से I one find out करूंगा तो वो V1 के टर्म में तो आएगा, लेकिन उसके साथ एक कांस्टेंट ऐड होगा। जब कांस्टेंट ऐड हो जाएगा तो अपन रेशियो कभी भी फाइंड आउट नहीं कर सकते। यहाँ पर अपन कर सकते हैं, यहाँ कोई भी कांस्टेंट ऐड नहीं होगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंपली आई टू क्या मिल जाएगा मेरे को, सिंपली मिल जाएगा minus V two upon hundred मिल जाएगा। यहाँ पर कुछ भी कांस्टेंट ऐड नहीं हो रहा है, तो इस वजह से अपन हमेशा आउटपुट पोर्ट की हेल्प से ही वोल्टेज का रेशियो फाइंड आउट करते हैं। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। देखो ये अपन के पास एक एक question है ना गिवन है, ये बोल रहा है initial charge on the capacitor is 2.5 millicoulomb, यानी कैपेसिटर पे इनिशियल चार्ज है 2.5 मिलीकूलम। आपको पोलरिटी क्या है गिवन है और पूछ रहे हैं स्विच, और ये बोल रहे हैं कि स्विच है ना t इक्वल टू जीरो पे क्या हो रहा है, क्लोज हो रहा है। तो आपको IT की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, स्विच स्विच क्लोज होने के बाद में आपको IT की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पर एक ट्रांजिएंट का question बन रहा है, किसका question बन रहा है, ये एक ट्रांजिएंट का question बन रहा है। तो आपको IT की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो आपको ट्रांजिएंट इक्वेशन पता होगी। ट्रांजिएंट इक्वेशन क्या होती है, I of infinity plus I of zero plus minus I of infinity e की पावर माइनस टी अपॉन टू होता है या नहीं होता है, for t is greater than zero के लिए बिल्कुल यही होता है। तो सबसे फर्स्ट चीज तो है अपन को ये सर्किट गिवन है, एक बार मैं इस सर्किट को बना देता हूँ। ये अपन का 100 वोल्ट का एक वोल्टेज सोर्स है, डीसी वोल्टेज सोर्स है 100 वोल्ट का। ये मेरा कोई स्विच है जो t इक्वल टू जीरो पे क्या हो रहा है, क्लोज हो रहा है। और ये ये मेरी करंट को वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है, IT की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करनी है। और आगे दे रखा है टेन ओम और फिफ्टी माइक्रोफेरेड, ये मेरा टेन ओम दे रखा है और ये मेरा फिफ्टी माइक्रोफेरेड। और आपको question के अंदर गिवन है कि initial charge on the capacitor, initial का मतलब जो स्विच ऑपरेट हुआ ना उससे जस्ट पहले कैपेसिटर पे कितना चार्ज है, 2.5 मिलीकूलम है। तो बताओ इनिशियल चार्ज अगर क्यू ऑफ, इनिशियल का मतलब क्यू ऑफ जीरो माइनस कितना है, 2.5 मिलीकूलम है। तो मेरे को बताओ Q इक्वल टू क्या होता है, Q equal to C V होता है। तो इनिशियल वोल्टेज कितना होगा कैपेसिटर पे, कैपेसिटर पे इनिशियल वोल्टेज कितना हो जाएगा, Q अपॉन C होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ये अपन का इनिशियल वोल्टेज है। इसकी आप अगर वैल्यू फाइंड आउट करते हो 2.5 मिलीकूलम अपॉन 50 माइक्रो क्या हो जाएगा, माइक्रोफेरेड होगा। इसकी आप अगर वैल्यू फाइंड आउट करोगे तो कितना हो जाएगा, 2.5 इंटू टेन की पावर थ्री अपॉन फिफ्टी होगा या नहीं होगा? बिल्कुल। ये कितना हो जाएगा, ऊपर कितना हो जाएगा, two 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 five double zero upon fifty. Answer कितना आ जाएगा, फिफ्टी वोल्ट आएगा ही नहीं क्या? बिल्कुल। यहाँ से अपन इनिशियल वोल्टेज फाइंड आउट कर सकते हैं कि अपन कैपेसिटर के ऊपर इनिशियल वोल्टेज कितना था, कैपेसिटर के ऊपर इनिशियल वोल्टेज कितना था, V C of zero minus equal to fifty volt. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये अपन को t equal to zero minus पे कैपेसिटर का वोल्टेज प्रोवाइड कर दिया है, लेकिन इस इसको अपन को सोल्व करने के लिए अननोन कितने, आई इन्फिनिटी अननोन है, I of zero plus unknown है और इस सर्किट का टाइम कांस्टेंट अननोन है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ आई ऑफ जीरो प्लस की बात करता हूँ। आई ऑफ जीरो प्लस पे सर्किट को अपन रिप्लेस करेंगे तो ये सर्किट कुछ ऐसा बनेगा। ये मेरा हंड्रेड वोल्ट हो गया, ये मेरा स्विच अब ऑन हो गया, ये मेरा क्या हो गया, टेन ओम हो गया। और आपको पता है इसकी पोलरिटी क्वेश्चन के अंदर ऐसे गिवन है, कैसे गिवन है ये आपको क्वेश्चन के अंदर इसकी पोलरिटी सॉरी सॉरी ऐसे गिवन है, आपको इसकी पोलरिटी ऐसे गिवन है। तो आपको पता है t equal to T equal to zero plus पे इंडक्टर एक होता है करंट सोर्स से रिप्लेस होता है और कैपेसिटर एक वोल्टेज सोर्स से रिप्लेस होता है। ये अपने ट्रांजिएंट के अंदर बात की थी, क्योंकि VC of zero plus किसके इक्वल होता है, VC of zero minus के इक्वल होता है। तो VC of zero minus कितना था, फिफ्टी वोल्ट था। तो t equal to zero plus पे ये एक वोल्टेज सोर्स से रिप्लेस होगा। किससे रिप्लेस होगा, जिसकी पोलरिटी क्या होगी, नेगेटिव, पॉजिटिव और फिफ्टी। अब अपन को फाइंड आउट करनी है आई ऑफ जीरो प्लस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आई ऑफ जीरो प्लस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आंसर कितना आराम से निकाल सकते हो, हंड्रेड और फिफ्टी। देखो जब पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्टेड होना तो ये ऐड होते हैं, आपको पता है। अगर आप केवीएल लगाओगे तो भी आप निकाल सकते हो। जब ऑपोजिट पोलरिटी आपस में कनेक्टेड होता है ना तो ये ऐड हो जाएंगे। हंड्रेड और फिफ्टी कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी होगा। तो आई ऑफ जीरो प्लस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन फिफ्टी अपॉन रेजिस्टेंस कितना है, टेन है। तो आंसर कितना आ जाएगा, फिफ्टीन एम्पियर। आंसर समझ आया या नहीं है, बिल्कुल आ गया। तो अपन को पास आई ऑफ जीरो प्लस की वैल्यू अपन को अपन ने फाइंड आउट कर दी है। तो आई ऑफ जीरो प्लस की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, फिफ्टीन एम्पियर मिल जाएगी। कितनी मिल जाएगी, फिफ्टीन एम्पियर मिल जाएगी। अब मेरे को वैल्यू फाइंड आउट करनी है आई ऑफ इन्फिनिटी की। किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आई ऑफ इन्फिनिटी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आपको पता है इन्फिनिटी पे कैपेसिटर किसके अंदर होगा, स्टेडी स्टेट के अंदर होगा। T equal to zero minus में क्या था, स्टेडी स्टेट के अंदर था। T equal to zero पे स्टेडी स्टेट क्या होगी, डिस्टर्ब हो गई। तो T equal to infinity पे कैपेसिटर वापस किस में आ जाएगा, स्टेडी स्टेट में आ जाएगा। और स्टेडी स्टेट में कैपेसिटर क्या होता है, ओपन सर्किट होता है। तो इस सर्किट को मैं अगर बनाऊंगा तो ऐसा बनेगा हंड्रेड वोल्ट, और यहाँ पर आगे जाके कितना हो जाएगा, ये मेरा क्या हो जाएगा टेन ओम, और ये क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट होगा या नहीं होगा, बिल्कुल ओपन सर्किट होगा। और इसका अगर मैं अगर आपको इसकी बात करता हूँ तो आई ऑफ इन्फिनिटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो एम्पियर होगी या नहीं होगी? बिल्कुल आई ऑफ इन्फिनिटी की वैल्यू जीरो एम्पियर होगी। आई ऑफ इन्फिनिटी तो अपन आराम से बता सकते हैं। I of in T equal to infinity पे सर्किट किसके अंदर होगा? स्टेडी स्टेट के अंदर होगा। और स्टेडी स्टेट में कैपेसिटर क्या होता है? ओपन सर्किट होता है। तो इसके अंदर करंट कितनी होगी? जीरो होगी। तो ये तो है आई टी, तो आई ऑफ इन्फिनिटी की वैल्यू कितनी मिलेगी अपन को? जीरो एम्पियर मिल जाएगी। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। आई ऑफ जीरो प्लस फिफ्टीन मिल गया। आई ऑफ इन्फिनिटी की वैल्यू क्या मिलेगी? Zero ampere. टाइम कांस्टेंट क्या होगा? आर थेवेनिन इंटू सी तो होता है, आर थेवेनिन इंटू सी। इस स्विच को अप्लाई करने के बाद ये तो बनेगा। देखो आर थेवेनिन कैसे निकालते हैं? सी के अक्रॉस सर्किट का इंपिडेंस कितना होता है। जब सी के अक्रॉस सर्किट का थेवेनिन इंपिडेंस देखूंगा तो वोल्टेज सोर्स क्या हो जाएगा? शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। आर थेवेनिन की वैल्यू कितनी मिलेगी? टेन ओम मिल जाएगी। सी की वैल्यू क्या मिलेगी? फिफ्टी माइक्रोफेरेड मिलेगी। तो आंसर कितना आ जाएगा? Ten into fifty microfarad, ten into fifty micro second मिल जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा? टो की वैल्यू मिल जाएगी फाइव हंड्रेड माइक्रो सेकेंड मिलेगा या नहीं मिलेगा? बिल्कुल। इसको मैं लिख सकता हूँ one upon two into one thousand micro second लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ? बिल्कुल। इसको लिख सकता हूँ पॉइंट फाइव मिली सेकेंड। क्या लिख सकता हूँ? पॉइंट फाइव मिली सेकेंड लिख सकता हूँ। ये मेरे को सारी वैल्यू मिल गई। अब मैं अगर इसके अंदर पुटअप करूंगा ना तो अपन को क्या आंसर मिलेगा? आई ऑफ इन्फिनिटी कितना है? Zero. I of zero plus कितना है? फिफ्टीन। इन्फिनिटी कितना है? जीरो। तो आंसर कितना होगा? ई की पावर माइनस टी अपॉन कितने मिली सेकेंड मिल रहे हैं? पॉइंट फाइव मिली सेकेंड मिल रहा है। क्या मिल रहा है? अपॉन पॉइंट फाइव मिली सेकेंड मिलेगा। तो आंसर क्या होगा अपना? अपन का आंसर क्या मिल जाएगा? फिफ्टीन मिल जाएगा, ई मिल जाएगा, ई की power minus two into ten की पावर क्या मिल जाएगा? थ्री मिल जाएगा। यानी इसने ऐसे लिख दिया, क्या लिख दिया? इस पॉइंट फाइव मिली सेकेंड ना लिखकर इसने ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, one by two into ten की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस थ्री ऊपर, ये ऊपर जाएगा ना तो टू ऊपर चला जाएगा, टू इंटू टेन की पावर थ्री कितना हो जाएगा? टू थाउजेंड होगा या नहीं होगा? बिल्कुल आंसर होगा। तो ये अपना आंसर हो जाएगा, ई की power T into two thousand हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा अपना? फिफ्टीन ई की power minus two into ten की power three T. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अपन टो कैसे फाइंड आउट कर दिया, आई इन्फिनिटी कैसे फाइंड आउट किया, आई जीरो प्लस कैसे फाइंड आउट किया, ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो अपन का अगला question है, ये वाला question है। इसके अंदर ये क्या, क्या पूछ रहे हैं कि ये सर्किट शोन बिलो, इसको अपन को करंट की वैल्यू आई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इस करंट आई की वैल्यू अपन को फाइंड आउट करनी है। तो देखो यहाँ से फ्लो होने वाली करंट आई की वैल्यू मेरे को जब फाइंड आउट करनी है, आई फेजार की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो सबसे पहले ये क्या बन रहा है, एक ब्रिज बन रहा है। ब्रिज बैलेंस है या नहीं है? अगर ऑपोजिट इंपिडेंस का मल्टीप्लाई इक्वल होगा तब ब्रिज बैलेंस होगा, वरना ब्रिज बैलेंस नहीं है। ये क्या बन जाएगा, ट्वेंटी फोर जे मिलेगा, यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फोर जे मिलेगा, मतलब ब्रिज बैलेंस नहीं है। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये कैसा नेटवर्क है, ये अपन का हो गया डेल्टा नेटवर्क, जब डेल्टा में तीनों इक्वल होते हैं तो इसको स्टार में चेंज करते हैं। स्टार में क्या होता है, वन थर्ड हो जाता है। आपको पता है डेल्टा में कितने लेटर होते हैं, फाइव लेटर होते हैं। स्टार में कितने होते हैं, थ्री लेटर होते हैं। जब स्टार से डेल्टा में जाते हैं तो हमेशा कम होता है, जब इक्वल होता है कितना होता है, वन थर्ड हो जाता है। क्या हो जाता है, वन थर्ड हो जाता है। तो ये सिक्स सिक्स सिक्स, तो इस स्टार से डेल्टा में जाऊंगा ना मैं, तो आपको पता है ये सिक्स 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 था ना, तो अब कुछ नहीं, ऐसा हो जाएगा अपना डेल्टा स्टार। अब स्टार नेटवर्क ऐसा हो जाएगा कुछ, ये टू हो जाएगा, ये भी टू हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब इस नेटवर्क को जब मेरे को आपने आपको मैंने बताया था, जब मैंने बेसिक पढ़ाया था ना, जब ब्रिज बैलेंस नहीं होता है तो एक ही टूल बचता है, स्टार टू डेल्टा या फिर delta to star. I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अब देखो ये कितना हो जाएगा, टू माइनस जे फोर होगा या नहीं होगा, ये वाला मेरा इंपिडेंस कितना हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा टू प्लस जे फोर होगा, और ये कितना हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा, ये इंपिडेंस हो जाएगा टू माइनस जे फोर होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ये आपस में किसमें, पैरेलल में है, तो पैरेलल में क्या होगा, Z one Z two upon Z one plus Z two, तो two plus J four into two minus J four upon में क्या मिल जाएगा, फोर मिलेगा या नहीं मिलेगा, बिल्कुल। ये क्या जेड हो, ये क्या इसका conjugate, Z into Z conjugate क्या होता है, मोड जेड का होल स्क्वायर होता है। तो ऊपर कितना मिल जाएगा, ट्वेंटी मिलेगा नहीं मिलेगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर फोर, मतलब सिक्सटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी अपॉन फोर, आंसर कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। इनका इक्विवेलेंट कितना आ गया, इन दोनों का इक्विवेलेंट फाइव आ गया। फाइव और टू आपस में सीरीज में है तो इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, ये इक्विवेलेंट एक सिंपल क्या आ जाएगा, नॉर्मल सेवन ओम आ जाएगा। आया नहीं आया, बिल्कुल। तो मेरे को बताओ आई वेक्टर की वैल्यू क्या मिल जाएगी, आई फेजार की वैल्यू मिल जाएगी फोर्टीन एंगल जीरो अपॉन सेवन, तो आंसर कितना आ जाएगा, टू एंगल जीरो। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और इसका आंसर कितना है, इसका आंसर है टू एंगल जीरो। ये अपन के इलेवन के क्वेश्चन थे, बहुत आसान थे। आई होप ये सारे समझ में आ गए होंगे। इस लेक्चर के लिए इतना ही। तो फिर अगले लेक्चर में अपन ट्वेल्व के करेंगे, फिर थर्टीन के करेंगे, सारे प्रीवियस से करने वाले हैं। तो फिर इस लेक्चर के लिए इतना ही। तो थैंक यू सो मच।